नमस्कार दोस्तों, इस समय हम मौजूद हैं बंदिलखंड एक्सप्रेदवे पर और यह NS-27 और बंदिलखंड एक्सप्रेदवे का इंटर्चेंज है NS-27 बंदिलखंड के दो महनगर जहांसी और कानपर को आपस में कनेक्ट टरता है चलिए आज हम आपको दिखाते हैं डिस्टिक जालोन में बंदिलखंड एक्सप्रेदवे का वह पार्ट जहां से 13 जुलाई को पी एम मोधी जी के दोरा बंदिलखंड एक्सप्रेदवे का लोकारपन किया जाएगा दोस्तों यह है NS-27 के इंटर्चेंज का टोल बूट और यहीं से प्रधान मंत्री जी के दोरा इस एक्सप्रेदवे का उदगाटन किया जाएगा आप देख सकते हैं अभी से ही उदगाटन की तैयारियां सुरू हो चुकी हैं अभी कुछ दिन पहले ही अधिकारियों के दोरा इस एक्सप्रेदवे का सर्वे किया गया और इस पर्टिकुलर पार्ड को उदगाटन के लिए चुना गया दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि जेसे भी और टेक्टर के दोरा खेतों के समतली करण का कार किया जा रहा है और इसी जगह पर उदगाटन के लिए मंच लगाए जाएगा और साथ में बंदिलखंडी सांस्कृतिक कारकरम भी किये जाएंगे चलिए दोस्तों आप देखते हैं कि बंदिलखंड एक्सप्रेज़े पर कितना कार हुआ है और अभी कितना बागी है आप देख सकते हैं दोस्तों कितना बिसाल इंटरचेंज बनाए गया है दोस्तो अभी हमने 5-10 किलोमेटर की इस एक्सप्रेजवे पर राइट की है लेकिन हमें कहीं भी इस एक्सप्रेजवे पर कोई भी कार छूटा नहीं दिखा है हाँ कुछ जगाओं पर स्ट्रीट लाइट के कनेक्शन का कार जरूर किया जा रहा है और वह कार भी 4-5 दिनों में पूरा कर लिया जाएगा देखिए दोस्तो यह है नस-27 और बंदिलखंड एक्सप्रेजवे का इंटरचेंज देख सकते हैं आप कितना बड़ा इंटरचेंज बनाए गया है और यह जो आप छोटे-छोटे चाय के स्टॉल देख रहे हैं यह सब बंदिलखंड एक्सप्रेजवे के बनने के बाद ही यहाँ पर बने है वास्ता में बंदिलखंड एक्सप्रेजवे भविस समय बंदिलखंड की लाइफ लाइफ लाइन बनेगा दोस्तों अगर आप वंदिलखंड के उद्गाटन की तयारियां और उद्गाटन की और वीडियो देखना चाहते हैं तो आप कमेंट में हमें जरूर बताईए